बमबाम देखें बाबा मनाथ बरफानी जी की किर्पा और आप सभी भगजनों के सैयोग से जो शेड पंदरा जून को यहाँ पर हमने लगाना शुरू करा था अब बड़े दुखी हिर्दे के साथ उसी शेड को धीरे धीरे हम कोलोज कर रहे हैं और जितना मुश्किल यहाँ पर सेड लगाना है उससे ज़्यादा मुश्किल यहाँ पर इस सेड को उतारना है कि यूँ माने आप दो महिने के लिए यहाँ पर पूरा घर बसाना पड़ता है और फिर उसे यात्रा जैसे ही संपन होती है यहाँ से एक एक नेट एक छोटा सा छोटा इस शेड का जो हिसा है वो एक स्क्रू है उस क्रू को भी यहां से उठा कर इस पावन धर्ती, जिस पावन धर्ती में, जिस शिव लोक में बाबा जी ने हमें यहां पर बैठ कर अपने भक्तों की, चरण कमलों की सेवाएं करने का आवसर दिया, उस पावन धर्ती को हमसे जितना बन पड़ता है, बिल्कुल साफ सुत् एक टौफी का कागज भी यदि यहां पर रह जाए, तो उस टौफी के कागज को भी हम यहां से उठा कर जाते हैं, परंतु फिर भी उसके बावजूद भी चाहा कर भी हम इसे उतना साफ सुत्रा नहीं कर सकते, क्योंकि बाबा मरनात बर्फानी जी की यह पावन धर्ती, य यहां पर भगजन आते हैं और मैं बार बार उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस पावन धर्ती में किसी भी परकार की गंदगी हमें फैला कर नहीं जानी, उसके बावजूद भी बाबा जी अगले वर्स फिर पूरी इस पावन धर्ती को साफ करते हैं और हमारे लिए फिर नई सीरे से हमें बुलाते हैं, हमें अरे लिए तियार करते हैं और ये देखें किस तरीके से ये शेड को धीरे धीरे उतार रहे हैं क्योंकि जब हम शेड लगाते हैं तब हमारे मन में एक आस होती है कि भगजनोंने आना है और हमने उनकी सेवाई करनी हैं परन्तु जब श चेड उतारते हैं तो उस समय केवल और केवल दुख होता है कि कैसे इस पावन धर्ती को छोड़ कर यहां से जाएं और मन में बस फिर भी यह खुशी के भाव होते हैं कि शुकर है बाबा जी ने हमें अपने पावन भक्तों के लिए चुना और यहां पर खुद हमें सेवाओं का मौका दिया तो यह आप देखे जैब भूलना था एक एक करके किस तरीके से यह दर्शन है यह दर्शन जी की टीम अब यह देखें किस तरीके से वहाँ धीरे धीरे से रसी से उस पोल को नीचे उतार रहे हैं और फिर धीरे से यह देखें यह देखें यह अराम से जड़ा हैलमेट पहने दर्शन हैलमेट कहा हमारे यह देखें यह देखें यह देखें बंबं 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 तो इस परकार से बड़ी मुस्तादी के साथ वैसे तो करने कराने वाले हमारे भूले ना जी हैं परन्तु यहां पर मैं इन सभी भगजनों का जो यहां पर लगातार दिन रात एक करके इन्होंने यहां पर सेवा करी अब दिन रात एक करके इस भंडारे शीवर को कलोज करेंगे तो इनका मैं किस परकार से शुकराना करूँ मेरे पास सब नहीं है बंबं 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 बंबं